नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारा YouTube channel पर और मैं हूं चंदन। दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं how to index blog post in Google search console की आपको अपने ब्लॉगर की जो पोस्ट होती है हमारे वो गूगल सर्च कंसोल में कैसे करके आपको इंडेक्स करना है, सबमिट करना है। अब दोस्तों होता क्या है कि जब तक हम अपने ब्लॉगर पोस्ट को गूगल सर्च कंसोल में सबमिट नहीं करते हैं तो तब तक दोस्तों जो हमारे यहाँ पर गूगल सर्च इंजन होता है वहाँ पर हमारे जो आर्टिकल होते हैं वो नहीं दिखते हैं, यानी कि दिखते तो हैं बट यहाँ पर दो तीन महीने उनको लग जाता है। तो हमें क्या करना पड़ता है, जब भी हम यहाँ पर आर्टिकल को या पोस्ट को पब्लिश करते हैं उसके बाद हमें एक या दो दिन के बाद गूगल सर्च कंसोल में यहाँ पे सबमिट करना होता है। तो दोस्तों यहाँ पे प्रैक्टिकली मैं आपको बताऊंगा। अब मैं दोस्तों यहाँ पे चलता हूँ लैपटॉप के स्क्रीन पे, वहाँ पे आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि कैसे करके आपको गूगल सर्च कंसोल में अपने आर्टिकल को, अपने ब्लॉग पोस्ट को यहाँ पे सबमिट करना है। तो चलते हैं दोस्तों यहाँ पे हम लैपटॉप के स्क्रीन पर। तो दोस्तों अब आप देख पा रहे हैं कि मैं यहाँ पे ब्लॉगर की वेबसाइट में हूँ और यहाँ पे आपको जब आप यहाँ पे अपनी वेबसाइट को यहाँ पे गूगल सर्च कंसोल में सबमिट कर दोगे तो उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे इस तरह का रिजल्ट यहाँ पे दिखाई देता है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है कि अपने ब्लॉगर में आना है, यानी कि अपने ब्लॉगर वेबसाइट को लॉगिन करना है। अब जैसे हम यहाँ पे लॉगिन करेंगे तो लॉगिन करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे लिखा नीचे सेटिंग करके, तो हमें इस सेटिंग पे यहाँ पे क्लिक करना है। आप जैसे दोस्तों आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि इस ब्लॉगर में मेरे यहाँ पे सिर्फ टू ही आर्टिकल हैं, क्योंकि यहाँ पे टू थाउजेंड नाइनटीन से मैंने अभी तक यहाँ पे इस पर काम नहीं किया। जब मैंने यहाँ पे अपनी वेबसाइट को क्रिएट किया था उसके बाद दोस्तों मैंने क्या किया, वर्डप्रेस में चला गया था, तो मैं तब से वर्डप्रेस में ही काम करता हूँ। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करना है और सेटिंग पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे गूगल सर्च कंसोल ढूंढना है। तो यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करेंगे आप, नीचे यहाँ पे कहीं आपको मिलेगा गूगल सर्च कंसोल। तो जैसे दोस्तों आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि गूगल सर्च कंसोल यहाँ पे लिखा हुआ, तो हमने यहाँ पे सिंपली क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो नेक्स्ट टाइम में आपका यहाँ पे गूगल सर्च कंसोल का अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। अगर आपने दोस्तों यहाँ पे गूगल सर्च कंसोल का अकाउंट क्रिएट नहीं किया हुआ तो दोस्तों मैंने उसके ऊपर भी वीडियो बनाई हुई है, मैं डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक दे दूंगा, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं। अगर दोस्तों गूगल सर्च कंसोल में आपने अकाउंट क्रिएट किया हुआ है तो सीधा आपको गूगल सर्च कंसोल का अकाउंट यहाँ पे ओपन हो जाता है। अब ओपन होने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एक चीज़ का और ध्यान देना होता है। मैं यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, अगर आपके गूगल सर्च कंसोल में मल्टीपल डोमेन आपने यहाँ पे रजिस्टर किया हुआ है, वेरीफाई किया हुआ है, तो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है, ठीक है। अब सेलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले हमें साइट मैप को सबमिट करना है, आपको इस चीज़ का ध्यान देना। लेकिन दोस्तों आज का हमारा जो टॉपिक है कि आपको अपने ब्लॉग पोस्ट को कैसे गूगल सर्च कंसोल में सबमिट करना है या इंडेक्स करना। तो दोस्तों यहाँ पे हम ये भी बता देते हैं कि सबसे पहले आपको क्या करना है, जब भी आप गूगल सर्च कंसोल में अपने अकाउंट को क्रिएट करते हो तो उसके बाद आपको सबसे पहले यहाँ पे साइट मैप लिखा हुआ है, तो आपको साइट मैप पे क्लिक करना है और साइड मैप पे क्लिक करने के बाद आपको अपने ब्लॉगर वेबसाइट से साइट मैप को उठाना है और यहाँ पे जाके पेस्ट कर देना है। तो इस चीज़ का दोस्तों सबसे पहले आपको ध्यान देना है, क्योंकि गूगल के जो बॉट होते हैं, क्रॉलर होते हैं, वो सबसे पहले हमारी वेबसाइट में कब आते हैं, जब हम अपनी साइट मैप को सबमिट करते हैं। जैसे हम बोलते हैं कि गूगल में अपने वेबसाइट को सबमिट करना, तो सबसे पहले आपको ध्यान देना है कि साइट मैप को सबमिट करना है। जब यहाँ पे सबमिट अगर हम कर देते हैं तो हमें क्या करना है, ब्लॉग पोस्ट में आपको जाना है। जैसे मैं यहाँ पे हूँ, ठीक है, ये आपने ओपन कर दिया, यहाँ से हम आगे यहाँ पे गूगल सर्च कंसोल में।
अब आपको क्या करना है, यहाँ पे पोस्ट पे क्लिक करना है आपको और यहाँ पे इस आर्टिकल को मैं ओपन करके आपको दिखाता हूँ। इस आर्टिकल को ओपन करता हूँ। अब आपको क्या करना है, चाहे तो दोस्तों आप यहाँ से भी इस लिंक का, इस जो हमारी आर्टिकल लिखा हुआ इसका आपको यहाँ से लिंक उठाना है, ऐसे भी आप उठा सकते हैं। और दोस्तों दूसरा आप क्या कर सकते हैं, गूगल में जाकर अपनी वेबसाइट को ओपन कर सकते हैं और वहाँ से आप आर्टिकल को उठा सकते हैं। जैसे मैंने गूगल में इसे ओपन किया हुआ इस आर्टिकल को, तो आपको क्या करना है, इस आर्टिकल को आपको यहाँ पे जो लिंक होता है, हमारा परमा लिंक होता है, यू आर एल होता है, इसे आपको यहाँ पे कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद आपको क्या करना है कि google search console में आना है और यहाँ पे दोस्तों आपको दिखाई दे रहा है कि यू आर एल इंस्पेक्शन करके, तो इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे जो आपके ब्लॉग पोस्ट जो आर्टिकल का लिंक होता है, जिस आर्टिकल को आपको गूगल में सबमिट करना है, इंडेक्स करना है, उसको आपको जाकर यहाँ से उठा के यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे इंटर करना है। अब इंटर करने के बाद दोस्तों यहाँ पे अभी ये सबमिट नहीं होगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे गूगल सर्च कंसोल में मैंने अभी यहाँ पे जो डोमेन है ये अभी प्रॉपर्टी मैंने यहाँ पे ऐड किया हुआ है, इसलिए यहाँ पे U R L is not on Google आपको बताएगा। अब आपको क्या करना है, जब भी आप कोई आर्टिकल को पब्लिश करते हैं तो उसके एक या दो तीन दिन के बाद आपको क्या करना है, गूगल सर्च कंसोल में अपने पोस्ट को इंडेक्स करना है, यानी कि सबमिट करना है। अब आपको ऐसा नहीं करना है कि आपने आज ही अपने ब्लॉग पोस्ट में आर्टिकल को पब्लिश किया और उसके बाद आपने वहाँ से उसका लिंक उठाया गूगल सर्च कंसोल में डाल दिया। आप डाल सकते हैं, चेक कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, जब भी आप आर्टिकल पब्लिश करते हैं आप यहाँ पे सबमिट कीजिए, लेकिन सबमिट नहीं होगा तो आपको चेक करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे टेक्स्ट लाइव यू आर एल आपको करना है। जैसे आप यहाँ पे टेक्स्ट लाइव यू आर एल करोगे तो आपको यहाँ पे पता लग जाएगा कि आपके जो ब्लॉग पोस्ट है, जो आपके आर्टिकल है, उसमें क्या क्या एरर है। तो ये सब चीज़ दोस्तों हम यहाँ पे देख सकते हैं। तो दोस्तों जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि U R L is available to Google, यानी कि जो हमारा जो पोस्ट हमने लिखा हुआ, जो ब्लॉग पोस्ट हमने लिखा हुआ, वो हमारा आर्टिकल यहाँ पे सही है, गूगल के इंडेक्स के लिए है। तो आपको क्या करना है, जैसे ही आप आर्टिकल लिखोगे तो आप यहाँ पे लाइव चेक कर सकते हैं कि हमारा आर्टिकल सही है या नहीं है। उसके बाद आपको दो या तीन दिन के बाद क्या करना है, गूगल में गूगल सर्च कंसोल में अपने ब्लॉग पोस्ट जो आर्टिकल होते हैं उसे आपको यहाँ पे सबमिट करना है। तो आपको क्या क्या चीज़ों का ध्यान देना है दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको फिर से दोबारा बता देता हूँ। आपको गूगल सर्च कंसोल में अपनी वेबसाइट को तभी सबमिट करना है जब आपकी वेबसाइट कंप्लीट हो जाती है, जब आपका साइट में बन जाता है, सारे पेजेस आपके बन जाते हैं, आपका जो डिज़ाइन होता है वो कंप्लीट हो जाता है। तो उसके बाद आपको यहाँ पे सबसे पहले साइड में आपको सबमिट करना है, उसके बाद आपको अपने पेजेस को सबमिट करना है और उसके बाद आपको अपने आर्टिकल जो हमारे ब्लॉग पोस्ट होते हैं उनको एक एक करके आपको गूगल सर्च कंसोल में इंडेक्स कराना है, यानी कि गूगल को हमें सिग्नल देना है कि हमारी वेबसाइट कंप्लीट हो चुकी है। तो अब आप क्या करना है, इनको गूगल के जो सर्च रिजल्ट होता है, सर्च इंजन होता है, उसमें हमारे जो आर्टिकल होते हैं वो दिखने शुरू हो जाते हैं। तो दोस्तों अगर आप गूगल सर्च कंसोल में अपने आर्टिकल को सबमिट नहीं करते, इंडेक्स नहीं करते हैं, तो काफ़ी टाइम लग जाता है गूगल के जो रिजल्ट होते हैं, सर्च जहाँ पर हम कीवर्ड वगैरह सर्च करते हैं तो वहाँ पे आने में काफ़ी टाइम लग जाता है। तो इसलिए हमें क्या करना है, जब भी हम आर्टिकल लिखते हैं उसके दो या तीन दिन के बाद आपको वहाँ से आर्टिकल का लिंक उठाना है, यहाँ पे यू आर एल इंस्पेक्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पे जाके आपको सबमिट कर देना, यानी कि इंडेक्स कर देना है। तो इस चीज़ का दोस्तों आपको यहाँ पे ध्यान देना है। तो दोस्तों आपको क्या करना है कि जब भी आप अपने आर्टिकल को पब्लिश करते हैं उसके एक या दो दिन के बाद google search console में इंडेक्स करानी, यानी कि हर आर्टिकल के लिंक को यहाँ पे सबमिट करना है। तो दोस्तों अगर आपको नहीं पता कि google search console में कैसे करके हमें यहाँ पे डोमेन को वेरीफाई करना है और कैसे करके आपको google search console में अकाउंट क्रिएट करना है, तो दोस्तों इसके ऊपर ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाई हुई है, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहां से जाकर आप वीडियो को वॉच कीजिए और उसके बाद अपने google search console में अकाउंट को क्रिएट कीजिए, डोमेन को वेरीफाई कीजिए और उसके बाद आप साइट मैप को सबमिट कीजिए। साइट मैप को सबमिट करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि अपने हर आर्टिकल के लिंक, अपने पेजेस के लिंक आपको एक एक करके यहाँ पे सबमिट करना है। तो दोस्तों I hope कि आपके समझ में आ गया होगा कि कैसे करके आपको अपने ब्लॉग पोस्ट के, अपने आर्टिकल, अपने जितने भी पेजेस होते हैं उनको आपको google search console में यहाँ पे सबमिट करना है। तो दोस्तों मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो या अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो काइंडली दोस्तों यहाँ पे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों फिर मिलेंगे हम एक और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।